सभी को पता है कि अनुशासन ही सफलता की कुंजी है। इस वीडियो में हम अनुशासन से संबंधित कुछ अहम जानकारियाँ उपलब्ध करवा रहे हैं। आशा करती हूँ कि हमारा यह वीडियो आपको परीक्षाओं में निबंध लिखने में तो सहायता करेगा ही, साथ ही साथ आपको अनुशासित रहने के लिए भी प्रेरणा प्रदान करेगा। आइए शुरू करते हैं। प्रस्तावना। हर किसी के जीवन में अनुशासन सबसे महत्वपूर्ण है। अनुशासन के बिना कोई सुखी जीवन नहीं जी सकता। अनुशासन वह सब कुछ है जो हम सही समय में सही तरीके से करते हैं। यह हमें सही रास्ते पर ले जाता है। जीवन के सभी कार्यों में अनुशासन अत्यधिक मूल्यवान है। हमें हर समय इसका पालन करना है, चाहे वो स्कूल, घर, कार्यालय, संस्थान, फैक्ट्री, खेल का मैदान, युद्ध का मैदान या दूसरी जगह हो। ये खुशहाल और शांतिपूर्ण जीवन जीने की सबसे बड़ी ज़रूरत है। आज के आधुनिक समय में अनुशासन बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि इस व्यस्त भरे समय में यदि हम अनुशासन भरी दिनचर्या का पालन ना करें तो हमारा जीवन अस्त व्यस्त हो जाएगा। अनुशासन का अर्थ है, अनुशासन दो शब्दों से मिलकर बना है, अनु और शासन। अनु का अर्थ है पालन और शासन का मतलब नियम। हमारे जीवन में अनुशासन का बहुत महत्व है। यह हमें नियमों का पालन करना सिखाता है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है जो कि समाज में रहता है और उसमें रहने के लिए अनुशासन की आवश्यकता होती है। अनुशासन हमारी सफलता की सीढ़ी है, जिसके सहारे हम कोई भी मंजिल हासिल कर सकते। अनुशासन दो प्रकार का होता है, एक वो जो हमें बाहरी समाज से मिलता है और दूसरा वो जो हमारे अंदर खुद से उत्पन्न होता है। हालांकि कई बार हमें किसी प्रभावशाली व्यक्ति से अपने स्वयं अनुशासन की आदतों में सुधार करने के लिए प्रेरणा की ज़रूरत होती है। जीवन में अनुशासन का महत्व। अनुशासन के बिना जीवन निष्क्रिय और बेकार हो जाता है, क्योंकि योजना के अनुसार कुछ भी नहीं होता है। अगर हमें किसी भी कार्य को पूरा करने के बारे में सही तरीके से अपनी रणनीति को लागू करना है तो हमें पहले अनुशासन में रहने की आवश्यकता है। अनुशासन चीज़ों को आसान बनाता है और हमारे जीवन में सफलता लाता है। अनुशासन हमें बहुत सारे शानदार अवसर देता है। आगे बढ़ने का सही तरीका जीवन में नई चीज़ें सीखने, कम समय के भीतर अधिक अनुभव करने आदि, जबकि अनुशासन की कमी से बहुत भ्रम और विकार पैदा होते हैं।
अनुशासनहीनता के कारण जीवन में कोई शांति और प्रगति नहीं होती है। इसके बजाय बहुत सारी समस्याएँ पैदा हो जाती है। हमें नियमों का पालन करने, आदेशों का पालन करने और व्यवस्थित तरीके से व्यवहार करने की आवश्यकता है। हमें अपने दैनिक जीवन में अनुशासन को महत्व देना चाहिए। वे लोग जो अपने जीवन में अनुशासित नहीं हैं, उन्हें बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है और उन्हें जीवन में निराशा ही मिलती है। दैनिक जीवन में अनुशासन। अनुशासन का महत्व समझने के बाद हमें चाहिए कि हम हमेशा अनुशासन में रहें और अपने जीवन में सफल होने के लिए अपने माता-पिता और शिक्षकों के आदेश का पालन करें। हमें सुबह सुबह बिस्तर से उठना चाहिए और एक गिलास पानी पीना चाहिए और ख़ुद को तरोताज़ा रखना चाहिए। दांतों को रोज़ाना ब्रश करना चाहिए, स्नान करना चाहिए और फिर स्वस्थ नाश्ता करना चाहिए। बिना भोजन ग्रहण किए हमें कभी भी न तो स्कूल जाना चाहिए और न ही किसी अन्य काम में। हमें अपने प्रत्येक कार्य को सही समय पर साफ और स्वच्छ तरीके से करना चाहिए। हमें अपने माता पिता को कभी भी अस्वीकार नहीं करना चाहिए, कभी भी उनका अपमान नहीं करना चाहिए या उन्हें नाखुश नहीं करना चाहिए और हमेशा उनके आदेश का पालन करना चाहिए। हमें अपना सभी काम सही समय पर करना चाहिए, सभी के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए और सही तरीके से सब कुछ सीखना चाहिए। अनुशासित रहने के तरीके। अपने जीवन को अनुशासित बनाए रखने के लिए हमें हर संभव प्रयास करना चाहिए, क्योंकि अनुशासन ही सफल जीवन की पहली सीढ़ी मानी जाती है। हम अपने जीवन में अनुशासन को अपनाने के लिए निम्नलिखित तरीकों का पालन कर सकते हैं। एक संतुलित और नियमित दिनचर्या का पालन करना, कार्यों को समय पर पूरा करने का हर संभव प्रयास करना, व्यर्थ के कार्यों से दूर रहना, बुरी आदतों और कार्यों से दूरी बनाना, अपने कार्यों के प्रति पूरी लगन रखना। प्रकृति में अनुशासन। सूर्य हर दिन सही समय पर उदय होता है और सही समय पर अस्त होता है। चाँद सही समय पर उदय होता है, सुबह और शाम बिना देर किए उदय होता है और सही समय पर अस्त होता है। नदी हमेशा बहती है, माता पिता हमेशा प्यार करते हैं, शिक्षक हमें हमेशा बहुत कुछ सिखाते हैं, तो क्यों हमें अपने जीवन में अनुशासन को पीछे छोड़ना चाहिए। हमें समस्याओं से पीड़ित हुए बिना आगे बढ़ने के लिए अपने जीवन में आवश्यक सभी अनुशासनों का पालन करना चाहिए। प्रकृति कभी अनुशासन का उल्लंघन नहीं करती और हम भी तो प्रकृति के ही अभिन्न अंग हैं, तो हमें भी अनुशासन का सदैव पालन करना चाहिए। अनुशासन कैसे सीखें? हमें माता पिता, शिक्षकों और अपने बुजुर्गों की आज्ञा का पालन करना चाहिए। हमें उनके अनुभवों के बारे में जानने और उनकी जीत और असफलताओं से सीखने के लिए उन्हें सुनना चाहिए। जब भी हम किसी चीज़ को गहराई से देखना शुरू करते हैं तो यह हमें जीवन का एक महत्वपूर्ण सबक देती है। प्रकृति से हम अनुशासन का सही से पालन करना सीख सकते हैं।
मौसम सही क्रम में आते हैं और चलते हैं, बारिश होती है और जाती है और सब कुछ सही समय पर होता है ताकि हमारे जीवन को संतुलित बनाया जा सके। इसलिए हमें भी इस धरती पर जीवन चक्र को बनाए रखने के लिए अनुशासन में रहने की आवश्यकता है। हमारे जीवन में माता पिता, शिक्षक, परिवार, पर्यावरण, वातावरण आदि के प्रति हमारी बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। उन जिम्मेदारियों को समझते हुए हमें अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए। एक इंसान के रूप में हमारे पास सोचने, सही या गलत के बारे में निर्णय लेने और इसे कार्य में बदलने के लिए अपनी योजनाओं को लागू करने के लिए बहुत दिमाग है। इसीलिए हम अपने जीवन में इस अनुशासन की आवश्यकता और महत्व को जानने के लिए अत्यधिक जिम्मेदार है। अतः अपने जीवन को सफल बनाने के लिए अनुशासन का पालन करना अति आवश्यक है। धन्यवाद। जय हिंद।